नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों Nta Ugc Net की जो परीक्षा June 2020 की थी दोस्तों, उसकी जो Final Date sheet है वो एनटीए ने जारी कर दी है। तो दोस्तों, जैसे कि आप सब लोगों को पता था कि 24 सितंबर से एनटीए ने कहा था कि हमारी जो ये परीक्षा है वो होनी तय हुई है, और ठीक वैसे ही जो है एनटीए ने Date sheet आज फाइनल कर दी है, जिसमें साफ साफ देखिए ये लिखा है University Grant Commission National Eligibility Test Ugc Net June 2020 date sheet of examination. तो देखिए नीचे यहाँ पर दी गई है अलग अलग सब्जेक्ट वाइज हम देखते हैं कि 24 तारीख से ही हमारी जो ये परीक्षाएं शुरू हो जाएंगी। हालांकि पहले ये कुछ एक जितनी भी हमारी लैंग्वेजेस हैं उनके एग्ज़ाम होने हैं, या यूँ कहें कि जिनमें बहुत कम स्टूडेंट्स होते हैं उनको उन्होंने देखिए 24 तारीख को रखा है। और उसके बाद हम थोड़ा आगे देखते हैं कि 25, 24 और 25 को भी एग्ज़ाम है। 25 के बाद जो एग्ज़ाम है देखिए उसके बाद 29 को है, 29 को 9 बजे से और फिर 12 बजे तक, 12 से फिर 3 बजे तक गैप है, 3 से 6 बजे तक एग्ज़ाम होगा। पहले पहले 2 से 5 होता था ये, अब इसको 3 से 6 कर दिया गया है। तो देखिए इसके बाद जो बड़ा एग्ज़ाम है इसमें 30 तारीख को भी कोई ज़्यादा एग्ज़ाम नहीं है, हालांकि इकोनॉमिक्स, रूरल इकोनॉमिक्स वगैरह ये 30 तारीख को है। इसके अलावा देखिए फिर 25 के बाद जो है वो आगे हम देखते हैं 1 तारीख को देखिए 1 अक्टूबर को इंग्लिश का होगा जो बड़ा एग्ज़ाम है, ये दो शिफ्टों में हो रहा है। देखिए ग्रुप 1 और ग्रुप 2 इसमें लिखा है, पहला जो है 9 से 12 बजे तक, जबकि दूसरा 3 बजे से 6 बजे तक होगा। ठीक है, दो इसके ग्रुप बनाए गए हैं। और ठीक वैसे ही कॉमर्स का देखिए जो बड़ा एग्ज़ाम है, फिर इसके भी दो ग्रुप इन्होंने किए हुए हैं, ग्रुप 1 और ग्रुप 2। ग्रुप 1 जो है वो 9 बजे से और ग्रुप सेकंड जो होगा वो होगा 3 बजे से 6 बजे तक। ठीक वैसे ही देखिए यहाँ पर हम देखें ऊपर जो है इंग्लिश के बाद सोशोलॉजी, कंप्यूटर साइंस और ये जो दो एग्ज़ाम हैं ये होंगे हमारे 7 तारीख को, 7 अक्टूबर को। और 9 अक्टूबर को देखिए दो बड़े एग्ज़ाम 9 अक्टूबर को होने हैं, जो हिस्ट्री का है और उसके बाद आपका पॉलिटिकल साइंस का है। तो ये जो एग्ज़ाम है ये 9 अक्टूबर को होंगे। हिस्ट्री का इसमें देखिए सुबह वाली शिफ्ट में होगा 9 से 12, जबकि जो पॉलिटिकल साइंस है वो होगा आपका 3 बजे से 6 बजे तक। और एजुकेशन का देखिए यहाँ पर ये 21 तारीख को है, जबकि ज्योग्राफी का जो है वो भी 21 को ये शाम वाली शिफ्ट में। देखिए 22 तारीख को फिर ज़्यादा एग्ज़ाम फिर से रखे हैं, ये भी जो आ, असमिया वगैरह वगैरह हो गया, मलयालम, मराठी, पंजाबी, रशियन, तो मतलब ये 22 को हैं। और हमारा जो एग्ज़ाम होगा दोस्तों, खासकर जो हिंदी वाले विद्यार्थी हैं उनका एग्ज़ाम देखिए 23 तारीख को होगा। हिंदी में बहुत ज़्यादा विद्यार्थी होते हैं, इसलिए इसकी भी क्या है दो शिफ्टें रखी हुई हैं, जिसमें ग्रुप 1 और ग्रुप 2 में जो है हिंदी को क्या किया गया है, रखा गया है। तो देखिए बड़ी काफ़ी लेट है हिंदी का एग्ज़ाम, अभी लगभग एक एक महीने से ज़्यादा समय अभी हिंदी वालों के पास है। तो ये दो शिफ्टों में ये एग्ज़ाम हो रहा है। देखिए पहला जो नौ से बारह बजे तक, जबकि दूसरा जो है वो तीन से छः बजे तक होगा। तो बहुत ज़्यादा टाइम है अभी हिंदी के विद्यार्थियों के लिए। और एक अच्छी खुशखबरी भी है कि अब जो पूरा रिवीजन वो एक हफ्ते में कहीं ना कहीं कवर अप कर सकते हैं कि एक महीने में कैसे उन्होंने अपनी सब्जेक्ट को पूरे से तैयार करना है। और तेईस के बाद देखिए पूरा के पूरा गैप है, यहाँ देखिए तेईस के बाद ये हिंदी का तेईस का आ गया। उसके बाद अगला पेज हम देखते हैं, इसमें देखिए पाँच ग्यारह, फिर पाँच नवंबर को जाके देखिए एक फिर एग्ज़ाम है, उसके बाद बहुत ज़्यादा गैप है। पब्लिक एड, सोशल वर्क और होम साइंस वगैरह वगैरह, ये देखिए ये पाँच तारीख को ही ये सारे एग्ज़ाम होने हैं, है ना। तो बहुत गैप के बाद ये एग्ज़ाम को रखा गया है। इस बार जितने भी हमारी परीक्षाएं हैं उनको काफ़ी लंबे लंबे गैप उसमें दिए गए हैं। हालांकि चौबीस से ही ये परीक्षाएं हमारी जो है वो शुरू हो जाएंगी। तो ऐसे में अब हम लोगों को एक ही चीज़ है कि अपनी जो भी तैयारियां हैं उसके लिए हमारे पास बहुत सारे अभी टाइम है। खासकर अगर हम अपने हिंदी सब्जेक्ट की बात करें तो उसका जो रिवीजन है वो हम अब से स्टार्ट करना शुरू कर देंगे, क्योंकि एक महीने में हम कहीं ना कहीं अपने सब्जेक्ट को पूरा कवर अप कर लेंगे। तो अगर आप दोस्तों हिंदी विषय से Ugc Net कर रहे हैं तो आप Hindi sahitya warta चैनल के साथ जुड़िए और एक महीने में हम अपना पूरा का जो रिवीजन है उसको कंप्लीट कर देंगे। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।